दोस्तों, बात करें तो Nothing company के साथ यहाँ पे एक अलग ही सीन यहाँ पे चल रहा है। हाल ही में जो Nothing company के जो इंडिया हेड थे ना, जिनका नाम मनु था, उन्होंने यहाँ पे Nothing company को छोड़ दिया। अब हालाँकि इस मनु को आप मनु कुमार जैन से कंफ्यूज मत हो जाना, जो शाओमी के थे। हालाँकि ये जो मनु थे ना, ये पहले यहाँ पे काम करते थे सैमसंग इंडिया के अंदर और उनके हेड थे। फिर वहाँ से कार पे इन्हें लेकर आए थे अपनी Nothing company के अंदर। और जो ManuNSharma थे ना, इन्होंने यहाँ पे Nothing company को स्टैब्लिश करने में हेल्प करी थी इंडिया की। हम बात की जाए तो यहाँ पर क्या रहता है कि कंपनी से अलग हो गए हैं और अब इंडिया की हेड की पोजीशन यहाँ पे खाली है। अब टेक्निकली बात की तो जनवरी में ये पूरी तरीके से इनका जो पीरियड होता है, नोटिस पीरियड, वो खत्म होगा। लेकिन अब देखने वाली बात है कि Nothing company को अब इंडिया में यहाँ पर कौन लीड करता है। हालाँकि एक और बात बता सकता हूँ, Nothing की को फाउंडर है एकिस, जो कि कार्ल पे के एक दोस्त थे जिन्होंने साथ में इन्होंने कंपनी शुरू करी थी। और उनका ये कहना है कि Nothing इंडिया का जो हेड होगा यहाँ पे, उसको भी हम काफी जल्दी यहाँ पर अनाउंस करेंगे। लेकिन एक बात बता सकता हूँ, आज के समय में जो एकिस है वो इंडिया में ही है और जो Nothing के लिए जो हेड होगा उसकी पोजीशन के लिए अलग अलग लोगों से इंटरव्यूज वगैरह ले रहे हैं। और हो सकता है किसी बड़ी कंपनी के सीईओ या फिर किसी हेड पोजीशन से कोई आदमी ये लोग Nothing company के अंदर लेकर आए। अब देखने वाली बात होगी कौन होता है और ये इसकी जो इन्फॉर्मेशन होती है ना, हमें जनवरी के महीने में देखने को मिलेगी। लेकिन सिर्फ बात यहाँ पे खत्म नहीं हो जाती, Nothing company का एक नया फोन भी आने वाला है जो कि होगा Nothing Phone 2 है। अब हालाँकि ऑफिशियली तो उन्होंने कंफर्म नहीं किया है, लेकिन इसके लीक्स और हिंट बहुत ज्यादा आ रहे हैं और कहा जा रहा है कि मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस में इसका अनाउंसमेंट यहाँ पे हो सकता है। अब Nothing Phone 2a मेरे हिसाब से थोड़ा सा यहाँ पे लेट हो गया। अगर Nothing Phone 2 के साथ Nothing Phone 2a का अगर अनाउंसमेंट हो जाता तो एक बहुत ही अच्छी बात होती, लेकिन फिलहाल के तौर पे देखा जाए तो Nothing Phone 2a एक हल्का सा एक मिड रेंज कैटेगरी का फोन होगा, अपर मिड रेंज कैटेगरी का, जिसके अंदर कहा जा रहा है कि 120 twenty hertz OLED panel, 6.7 inch का डिस्प्ले, डिमेंसिटी 7200 होगा और पीछे आपको हॉरिजॉन्टल कैमरा लेआउट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जो आपसे पहले हमने Nothing के किसी भी फोन में यहाँ पर देखा नहीं है। तो ये कुछ ऐसी चीजें जो आपको Nothing Phone 2a के साथ देखने को मिलेंगी। और मेरी नजर में फोन 2a को पहले ही लॉन्च कर देना चाहिए था, क्योंकि Nothing Phone 2 है ना, वो इतना सक्सेसफुल यहाँ पे साबित नहीं हुआ। और Nothing Phone 2a अगर तीस हजार रुपए की कीमत के आसपास आता है तो काफी सारे लोग होंगे जो इसको लेना पसंद करेंगे। हालाँकि यहाँ पे बता सकता हूँ कि काफी सारे लोग ऐसे जो Nothing Phone 1 लेके बैठे हैं और अगर ये उससे बेटर होता है तो फोन 2a को भी लोग लेना पसंद करेंगे। देखने वाली बात है कब ये इसके साथ आपको चीज देखने को मिलती है और किस कीमत पे आता है। अंडर थर्टी थाउजेंड के आसपास की जो कीमत रहती है वो मैं इसके साथ एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। इसके साथ ही Apple Watch से रिलेटेड काफी इंटरेस्टिंग न्यूज है। जो Apple Watch की सीरीज 9 और Apple Watch Ultra 2 आती है ना, इसको यूएसए के अंदर इसकी सेल्स के ऊपर बैन लग गया गया, क्योंकि यूएसए के अंदर एक कंपनी के साथ इनका पेटेंट इशू चल रहा था, जिस कारण से यहाँ पे ऑर्डर निकल जाता है कि जो Apple Watch रहती है Apple यहाँ पर बेच नहीं सकता, जो कि Apple के लिए बहुत बड़ा धक्के वाली बात होती है। तो एक बात बताऊं Apple के साथ क्या, Apple के लिए सबसे बड़ा मार्केट जो है वो यूएसए है, सबसे ज्यादा आईफोन बिकते हैं और उन्हें पता अभी हॉलीडे सीजन आने वाला है क्रिसमस का, और क्रिसमस पे आईफोन और Apple वॉचेस की सेल होती है। अब जब सीरीज और अल्ट्रा टू स्मार्ट वॉचेस के ऊपर जो बैन लग गया है, वहाँ पे बेच नहीं सकते अब, तो उससे Apple को काफी दिक्कत हो सकती है। जब देखने वाली बात है कि जो Apple है वो यहाँ पे किस तरीके से यहाँ पे आगे चल के यहाँ पे काम करती है। इधर इसके साथ ही बात करें अगर मैं एआई रिलेटेड न्यूज की, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस फील्ड में देखा जाए तो अभी अभी इंडियन कंपनीज यहाँ पे काम कर रही है और हाल ही में इंडिया की खुद की बनाई हुई कृत्रिम एआई भी यहाँ पर आई है। अब कृत्रिम एआई के बारे में एक दो बातें बता सकता हूँ। सबसे पहले तो ये जीपीटी के ऊपर बेस्ड नहीं है जो कि आपकी ओपन एआई ने बनाई थी, और अभी तक जितनी भी एआई आपको देखने को मिल रही थी वो ज्यादातर जो ओपन एआई के जो प्लेटफॉर्म्स थे, डाल ई हो गया, जीपीटी हो गया, उसी के ऊपर कहीं ना कहीं बेस्ड थी। कृत्रिम एक ऐसी एआई है जिसे इंडिया की लैंग्वेजेस के ऊपर ट्रेन किया गया और इंडियन लैंग्वेजेस पे बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर काम करती है। और इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की खास बात है कि चैटबॉट के रूप में भी आई, स्पीच भी देगी, यहाँ तक कि आपको इमेज के रिजल्ट्स भी आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि अभी इसको पब्लिकली अवेलेबल नहीं करवाया गया है, लेकिन देखने वाली बात होगी जो कृत्रिम एआई है इनका क्लेम है कि चैट जीपीटी से बेटर है इंडियन लैंग्वेज में, क्योंकि इंडियन कंटेक्स्ट को बहुत अच्छे तरीके से समझ सकती है। अब देखने की किस तरीके से काम करते हैं, और इनका ये भी कहना है कि अपने खुद के प्रोसेसर्स भी लोग डिजाइन कर रहे हैं जो एआई वाले होंगे, जो कंप्लीटली इंडिया में ही बनेंगे। अब देखने वाली बात है किस हद तक यहाँ पे बातें सारी सच होती है, कब तक और कब हमें इसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन देखने को मिलता है। लेकिन एक बात हम यहाँ देख रहे हैं कि इंडिया में खुद का भी एक made in India AI solution आपको देखने को मिल रहा है, जिसकी डिपेंडेंसी बाहर की किसी कंपनी के ऊपर नहीं है। इसके साथ ही कुछ और बातें भी आपको यहाँ पे बता सकता हूँ। हाल ही में आईकू ट्वेल्व यहाँ पे लॉन्च हुआ था और उसकी कीमत थी यहाँ पे fifty three thousand rupees. Snapdragon eight gen three के साथ आने वाला पहला फोन होता काफी लो प्राइस पर है। अब सवाल आता है कि काफी सारी जो कंपनीज रहती हैं क्या वो भी इसी पैटर्न को फॉलो कर सकती हैं? देखो एक बात बता सकता हूं आप लोग को, जो मार्केट है ना वो बहुत तेजी से यहाँ पे बदल रहा है और कुछ चीजें यहाँ पे चेंज हो रही है। सबसे पहली चीज जो यहाँ पे मार्केट में बदल रही है ना स्मार्टफोन इंडस्ट्री में, कि जो कंपोनेंट की प्राइस है वो राइज हो रही है और काफी सारी कंपनीज ने पहले ही ऑर्डर दे दिया था जब प्राइसेस लो थे और एडवांस में बल्क ऑर्डर दिया था, जिस कारण से स्नैपड्रैगन और मीडियाटेक के प्रोसेसर को उन्होंने एक्वायर कर लिया और इन कंपोनेंट्स के फोन को अभी ही यहाँ पे रिलीज कर दिया, जैसे आईकू ने यहाँ पे किया। और अगले साल की शुरुआत में भी कुछ कंपनीज अपने फोन्स को निकालेंगी जिस समय कंपोनेंट्स की प्राइसेस कम थी और उस समय अगर एक कंपनियों ने अगर अपने मोबाइल फोन्स को निकाल दिया तो डेफिनेटली कुछ फोन्स होंगे जो आपको एग्रेसिव प्राइसिंग में देखने को मिलेंगे। लेकिन एक बात बता सकता हूँ कि अगले साल की स्टार्टिंग के बाद जो धीरे धीरे बाद में जो फोन लॉन्च होंगे उनकी जो बॉम्ब कॉस्ट होगी, बिल ऑफ मटेरियल कॉस्ट जो कंपोनेंट्स की होती है वो यहाँ पे इंक्रीज हो चुकी होगी और आप एक हल्का सा Price hike यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये mid range, upper mid range category में आपको काफी ज्यादा देखने को मिलेगा। प्रीमियम के अंदर शायद उतना ज्यादा देखने को ना मिले, लेकिन कोई भी कंपनी अब ऐसा नहीं होगी कि यहाँ पे आपको सस्ते में सारी चीजें डिलीवर कर पाए। ऊपर से ज्यादातर कंपनीज की सेल्स अब उतनी नहीं होती जितनी हुआ करती थी, तो काफी सारी कंपनीज अब वॉल्यूम की बजाय मार्जिन पे थोड़ा ज्यादा फोकस कर रही है। इस हिसाब से कुछ ऐसे एक्सेप्शन होंगे जिनके अंदर आपको काफी अच्छी वैल्यू फॉर मनी देखने को मिलेगी। आईकू ट्वेल्व एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है वहां पे, लेकिन वही बात करें मेजोरिटी फोन्स के अंदर आप एक Price hike को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये चीज तो खत्म नहीं होने वाली। और हाँ, ज्यादातर जो लॉन्चेस होंगे ना अगले साल के वो 2024 के फर्स्ट हाफ में ही होंगे और जो सेकंड हाफ़ होगा 2024 का, वहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा सेल डिस्काउंट ये सब ही देखने को मिलने वाला है। इसके साथ ही बात करें सोनी के प्ले स्टेशन 5 के बारे में। देखो यार, सोनी का प्ले स्टेशन 5 कंसोल बहुत बड़ा हिट साबित हुआ सोनी के लिए। मतलब कि सोनी के प्ले स्टेशन 5 की जो टोटल नंबर ऑफ़ सेल्स हो चुकी है अभी तक, जब से वो लॉन्च है वो है 50 मिलियन। और पिछले साल की बात करें 2023 की बात कर लेते हैं तो XBOX को थ्री टू वन के रेशो से हरा दिया। देखो सिंपल सी बात यह कि अगर XBOX एक बिक रहा है तो उससे तीन गुना ज़्यादा सेल्स हो रही है प्ले स्टेशन फाइव की। और लग रहा है कि इस बार की जो कंसोल जनरेशन है वो प्ले स्टेशन फाइव जीत गया है। और एक और बात बता सकता हूँ प्ले स्टेशन फाइव से रिलेटेड कि उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें सही करी थी, इसका स्लिम वर्जन को भी यहाँ पे निकाल दिया और र्यूमर्स तो ये भी कहते हैं कि प्ले स्टेशन फाइव का प्रो वर्जन भी आएगा। और अभी तो जी टी ए सिक्स आया भी नहीं है, क्योंकि जब जी टी ए सिक्स आएगा तो प्ले स्टेशन फाइव के बहुत सारे यूजर्स होंगे जो उसको यहाँ पे लेना पसंद करेंगे। तो दोस्तों ये थे कुछ इस हफ़्ते की tech news. मैं आपसे मिलता हूँ अगले ही एपिसोड के अंदर, तब तक आप बने रहिए। Thank you, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.